सब्सक्राइब कीजिए theperfectclasses चैनल को और बेल आइकन को दबाइए लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले देखने के लिए।
हेलो स्टूडेंट्स, आप सभी का आपके चैनल theperfectclasses में स्वागत है। Directorate of education GNCT of Delhi की worksheet नंबर 12 डिस्कस कर रहे हैं। class7 की worksheet है, subject science है, 26 August 2021 की worksheet है। टॉपिक है बच्चों न्यूट्रिशन इन एनिमल, प्राणियों में पोषण, digestion in grass eating animal, घास खाने वाले जंतुओं में पाचन। तो चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से theperfectclasses चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए बच्चों प्लीज़, और video अच्छी लगे तो लाइक और शेयर कर देना। स्टार्ट करते हैं। Khushi, a student of class 7th, was on a field visit to nearest animal farm. Farm. कोमल जो कक्षा सेवन्थ के एक विद्यार्थी थी, एक दिन अपने पास वाले जो उसके पास में एनिमल फार्म था, पशुशाला थी जो, वहाँ पर किस लिए जाती है, विजिट करने जाती है, यात्रा करती है। She saw animals like buffaloes and cows were continuously chewing even even they were taking rest. उसने वहाँ देखा कि गाय तथा भैंस आराम करते हुए अपना मुंह चलाए जा रही थी, मतलब जुगाली कर रही थी, वो उसे जुगाली करना कहते हैं। Grass eating animals quickly swallow the grass during eating and store it in a separate part of the stomach called rumen. बच्चों घास खाने वाले जो जंतु होते हैं, ठीक है, वो घास को जल्दी जल्दी क्या कर लेते हैं, पहले जल्दी जल्दी निगल लेते हैं, पूरा चबाए बिना ही निगल लेते हैं अपने अंदर, और फिर उसको अमाशय जो उनका पेट होता है उसके एक अलग भाग में स्टोर कर लेते हैं, भंडारित कर लेते हैं। उस पार्ट को, जो वो पार्ट एक सेपरेट पार्ट होता है, एक अलग भाग होता है पेट में, उसे क्या बोलते हैं, रूमेन बोलते हैं। ठीक है, ये भाग क्या कहलाता है, रूमेन कहलाता है। The food gets partially digested in rumen and is called cud. Rumen में भोजन का थोड़ा सा पाचन हो जाता है जिसे जुगाल कहते हैं या कड कहते हैं। कड को जुगाल भी कहते हैं, कड भी बोल सकते हैं हिंदी में भी। But later the cud returns to the mouth in small lumps and the animals chews it. लेकिन जब बाद में जंतु इसको जो इकट्ठा कर लेते हैं, ये अपने अंदर स्टमक में, रूमेन में जो इकट्ठा कर लेते हैं भोजन को, वो बाद में उसे अपने मुंह में ले आते हैं, फिर छोटे छोटे टुकड़ों में अपने मुंह में लेकर आते हैं और उसे चबाते रहते हैं। This process is called rumination. और इस प्रोसेस को क्या बोलते हैं, रोमंथन बोलते हैं, जुगाली करना। And these animals are called ruminants, और इस प्रकार के जंतुओं को रूमिनेंट्स बोलते हैं। अब आगे देखते हैं, the grass is rich in cellulose. जो घास में, घास जो होती है उसमें सेलुलोज की प्रचुरता होती है। ए टाइप ऑफ कार्बोहाइड्रेट, ये कार्बोहाइड्रेट का एक प्रकार है। The cellulose of the food is digested by the action of certain bacteria in a large sac like structure between the small intestine and large intestine of ruminants.
रूमिनेंट्स में भोजन के सेलुलोज का जो पाचन होता है वो छोटी आंत और बड़ी आंत, ठीक है, उसके बीच में होता है। स्मॉल इंटेस्टाइन और लार्ज इंटेस्टाइन के बीच में होता है। और उसको क्या बोलते हैं, वो एक थैलीनुमा संरचना होती है जिसे क्या बोलते हैं, जिसे बच्चों हिंदी में बोलते हैं अंधनाल, ठीक है। उसमें कुछ जीवाणुओं के द्वारा इसका पाचन किया जाता है। Since these bacteria are not present in human, ये जीवाणु जो होते हैं मनुष्य के आहारनाल में उपस्थित नहीं होते हैं। Therefore we can not digest cellulose, इसीलिए हम लोग क्या हैं, जानवर तो पचा लेते हैं सेलुलोज को, और हम लोग मनुष्य जो हैं सेलुलोज को नहीं पचा पाते, ठीक है, घास को नहीं पचा पाते। अब आगे देखिए, आगे ये पिक्चर है बस और क्वेश्चन आंसर है, तो क्वेश्चन आंसर करते हैं। व्हाट इज रुमेन, रुमेन किसे कहते हैं, रुमेन किसे कहते हैं, तो यहाँ से आंसर लिखेंगे, यहाँ से लिखेंगे सही बच्चे। Grass eating animals quickly swallow the grass during eating and store it in a separate part of the stomach called rumen. जो घास खाने वाले जानवर होते हैं वो भोजन को जल्दी जल्दी निगल कर पेट में एक अलग भाग में भंडारित कर लेते हैं, ये भाग रुमेन कहलाता है, ठीक है। यहाँ तक लिखेंगे। क्वेश्चन नंबर टू क्या है, write three examples of ruminants. जिन जानवरों को रूमिनेंट्स कहा जाता है उनके तीन उदाहरण देने जो जुगाली करते हैं, तो आप लिख दीजिए काउ, बफेलो, गोट, गाय, बकरी और भैंस, ये तीन के नाम लिख दीजिए। क्वेश्चन नंबर थ्री है, why human can not digest cellulose, मनुष्य सेलुलोज को क्यों नहीं पचा पाते हैं, तो इसका आंसर आप यहाँ से लिखेंगे। The grass is rich in cellulose, घास में सेलुलोज की प्रचुरता होती है, ए टाइप ऑफ कार्बोहाइड्रेट, जो कार्बोहाइड्रेट का एक प्रकार है। The cellulose of the food is digested by the action of the certain bacteria in a large sac like structure present between the small intestine and large intestine of ruminants. Ruminants में भोजन के सेलुलोज का पाचन छोटी आंत और बड़ी आंत के बीच में एक थैलीनुमा संरचना में होता है जो कुछ जीवाणुओं के द्वारा किया जाता है। Since these bacteria are not present in human, therefore we cannot digest cellulose. ये बैक्टीरिया जो होते हैं जीवाणु, वो मनुष्य के आहार नाल में उपस्थित नहीं होते, ठीक है, मनुष्य के अंदर उपस्थित नहीं होते हैं, तो इसलिए हम उसको नहीं पचा सकते हैं। तो यहाँ तक लिखेंगे आप पूरा आंसर, ये पूरा पैराग्राफ ही लिखना है आपको क्योंकि इसमें ही कंप्लीट आंसर है। अब फिल इन द ब्लैंक्स देखते हैं, रिक्त स्थानों की पूर्ति करो। The grass is rich in cellulose, यहाँ आएगा सेलुलोज। घास में क्या होता है, बहुत अधिक सेलुलोज होता है, ए टाइप ऑफ कार्बोहाइड्रेट, ये कार्बोहाइड्रेट का एक प्रकार है, यहाँ लिख लेंगे कार्बोहाइड्रेट। थर्ड है the animal which can do rumination is called ruminants. तो इसमें क्या आएगा, जंतु जो जुगाली करते हैं उन्हें क्या कहते हैं, रूमिनेंट्स कहते हैं। यहाँ आ जाएगा रूमिनेंट्स, यहाँ आ जाएगा कार्बोहाइड्रेट, यहाँ आ जाएगा सेलुलोज। ये तीनों आपको कर लेना है। आपकी worksheet कंप्लीट हो गई बच्चों, मिलते हैं नेक्स्ट video में। Thanks for watching.